Minimum Marks क्या है Delhi University में एडमिशन पाने के लिए? ये बहुत सारे स्टूडेंट्स का क्वेश्चन है एंड आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बिल्कुल लास्ट राउंड तक क्या Cut Off जाती है इसके बारे में सभी स्टूडेंट्स को अवेयर करने जा रहा हूं, that too category wise and course wise. Now guys, आपका chances of admission, Cut Off, minimum marks, ये सारी चीजें तीन चीजों के ऊपर डिपेंड करती है। सबसे पहला कि आपके अंदर पेशेंस कितना है। Delhi University में एक या दो या तीन नहीं बट छह से भी ज्यादा राउंड ऑफ एडमिशंस कंडक्ट कराए जाते हैं। कई बच्चे होते हैं तीन या चार राउंड के बाद रुक जाते हैं और Private University या ड्रॉप लेने का सोचने लगते हैं, लेकिन कई ऐसे भी बच्चे होते हैं जो बिल्कुल लास्ट राउंड तक वेट करते हैं और कई होते हैं जो विफल हो जाते हैं, लेकिन कई होते हैं जिनको बिल्कुल लास्ट राउंड में जाके कोई ना कोई कॉलेज अलॉट हो जाता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है आपके अंदर पेशेंस होना चाहिए। एंड आखिरी दो चीजें जिन पे सबसे ज्यादा डिपेंड करता है वो है आप कौन सा कोर्स चूज कर रहे हैं। अगर आप बीए संस्कृत ऑनर्स चूज करेंगे तो Cut Off बिल्कुल धड़ाम से गिर जाएगी, लेकिन अगर आप BA pol science honours choose करेंगे तो बिल्कुल रॉकेट की तरह Cut Off ऊपर भी चली जाएगी। तो आपके कोर्स के ऊपर भी डिपेंड करती है, साथ ही साथ आपकी कैटेगरी क्या है उस पर भी ये Cut Off डिपेंड करती है। एसटी की सबसे कम जाती है, जनरल की सबसे हाई जाती है। Now guys, सबसे पहले हम लोग ना थोड़ा सा कोर्सेज के बारे में जानते हैं। Now guys, अगर आप सभी इन तरीके के कोर्सेज में जाने को सोचते हैं कि भैया मुझे पॉल साइंस ऑनर्स करना है, मुझे हिस्ट्री ऑनर्स करना है, मुझे इंग्लिश ऑनर्स करना है, या इन कोर्सेज में अगर आप कॉम्बिनेशन चाहते हैं फॉर बीए प्रोग्राम कोर्स, तो ऐसे पर्टिकुलर कोर्सेज की जो Cut Off है ये हमेशा से ऊपर गई है। बीकॉम ऑनर्स, बीकॉम प्रोग्राम तो बस यही कॉमर्स स्टूडेंट्स के पास ज्यादातर दो कोर्सेज रहते हैं, तो इसीलिए इन दोनों कोर्सेज की Cut Off सबसे हाई रहती है। सबसे ज्यादा अगर मैं वेराइटी ऑफ ऑप्शंस बोलूं तो ह्यूमैनिटीज स्टूडेंट्स के पास होते हैं। लेकिन अगर एक ह्यूमैनिटी स्टूडेंट इन कोर्सेज की तरफ मूव करता है, हिंदी संस्कृत तो खैर बहुत लो स्टूडेंट्स ऑप्ट करते हैं, लेकिन ये भी एक कोर्स है जिसका नाम है फिलोसॉफी ऑनर्स। कम बच्चे इसके बारे में जानते हैं, लेकिन अगर आप इस कोर्स की तरफ मूव करते हैं तो आपको कम नंबर पे अच्छा कॉलेज मिलने के ज्यादा चांसेस बन जाते हैं। वेरियाज अगर आप पॉल साइंस में आते हैं तो कम नंबर में गाइस आप सभी को एक बेकार कॉलेज ही मिलेगा अगर आप सिर्फ pol science honours course choose करेंगे। नाउ मैं आप सभी को ना दो और पर्टिकुलर कोर्स के बारे में बताता हूं जो एग्जिस्ट तो करते हैं बट क्या पता आपको ना पता हो। एक कोर्स का नाम है बीए प्रोग्राम, जिसके अंदर दो कॉम्बिनेशन बनते हैं, political science plus OMSP। Now भैया ये OMSP क्या है, ये OMSP कौन सा सब्जेक्ट होता है? इसकी फुल फॉर्म है office management secretarial practice. Yes, ये भी एक कोर्स है गाइस जो आप सभी को बीए प्रोग्राम के अंदर पॉल साइंस के साथ पढ़ाया जाएगा कि ऑफिस का मैनेजमेंट कैसे किया जाता है। नाउ अगर आप सभी अपने आप को इन तरीके के कोर्सेज के बारे में अवेयर करोगे, इन तरीके के कोर्सेज को अपनी प्रेफरेंस शीट में डालोगे, अगर आपके कम नंबर आए हैं तो आपको कॉलेज मिलने के बहुत हाई चांसेस मिल जाएंगे। इसी तरीके से एक कोर्स का नाम है BA program economics plus human development. अब कई बच्चों को ये कोर्स के बारे में भी नहीं पता होगा। अगर आप सभी इन तरीके के कोर्सेज डालेंगे तो कम नंबर पे अच्छा कॉलेज भी मिल जाएगा और ये कोर्स मिल जाएगा। लेकिन अगर आप इन तरीके के कोर्सेज में जाएंगे जैसे पॉल साइंस, हिस्ट्री, इंग्लिश, तो Cut Off हमेशा की तरह सुपर हाई ही रहेगी। अपने ऑप्शंस को एक्सपैंड करो। एक और कोर्स के बारे में मैं आप सभी को बताना चाहूंगा and that is BSc honours psychology. ये कोर्स करने के बाद बच्चे सोचते हैं कि भैया हम सिर्फ साइकोलॉजिस्ट बनेंगे। नो, आपके पास इतने सारे करियर ऑप्शंस होते हैं जैसे कि एचआर मैनेजर बनना, करियर लाइफ Counselling करना, मार्केट एनालिस्ट बनना, साइकोमेट्रिस्ट बनना। इतने सारे करियर ऑप्शंस आप सभी के पास ओपन हो जाते हैं अगर आप ये कोर्स परस्यू करते हैं। Now BSc honours psychology course guys आप सभी को ऑफर किया जा रहा है one and only by Rishihood University. Course की डिटेल अगर आप सभी को बताऊं तो ये चार साल का कोर्स हो रहा है, अगस्त 2024 से स्टार्ट होने जा रहा है। डिग्री का नाम होगा BSc honours psychology as earlier mentioned and tuition fee होने जा रही है 3.20 लैक्स पर ईयर की। नाउ कितना सिंपल एप्लीकेशन प्रोसेस है। फर्स्ट आप सभी को एप्लीकेशन फॉर्म भरना है जिसका लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एप्लीकेशन भरने के बाद आप सभी को एप्टीट्यूड टेस्ट देना पड़ेगा एंड एप्टीट्यूड टेस्ट देने के बाद आपका एक इंटरव्यू कंडक्ट होगा एंड अगर आप सभी इंटरव्यू में सिलेक्ट हो जाते हैं तब आप सभी को BSc honours psychology Rishihood से करने का मौका मिलेगा। So don't leave this opportunity. I am giving you the link in description box, go and do check it out. Now guys आप सभी की स्क्रीन पर ना आपको एक REALITY दिखेगी। एक स्टूडेंट है जिसका नाम है अर्पित शुक्ला। जैसे कि आप सभी मेरे ऐप से कनेक्टेड हैं, कई बच्चे चैट पर क्वेश्चंस भी पूछते हैं। इसी तरीके से पिछले साल अर्पित शुक्ला ने भी क्वेश्चन पूछा कि भैया मैं BSc बायोलॉजी ग्रुप से बिलोंग करता हूं और मेरे 600 में से 373 मार्क्स आ रहे हैं, मुझे तो नॉर्थ कैंपस मिल जाना चाहिए। ये इतना ज्यादा थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंट था। नाउ जब Delhi University की फर्स्ट Cut Off रिलीज हुई तब इसको पता चला कि भैया साउथ क्या ऑफ क्या, मुझे तो कोई भी कॉलेज नहीं मिला। अर्पित शुक्ला जो है ये जनरल कैटेगरी से बिलोंग करता है और इसके पास कोई भी रिजर्वेशन बेनिफिट नहीं था जैसे कि ईडब्ल्यूएस। Now ये इतना ज्यादा परेशान, इतना ज्यादा ऑलमोस्ट रोने की स्टेट पे आ गया था कि भैया मैंने तो कोई बैकअप ऑप्शंस भी अपने साथ नहीं रखे, अब मैं क्या करूं। बाद में जाके ही joined my mentorship and then इसको मैंने प्रेफरेंस शीट देखी। प्रेफरेंस शीट में इसने इतनी सारी गलतियां करी थी कि सिर्फ और सिर्फ टॉप कॉलेजेस चूज करके रखे, अपने लिए ऑफ कैंपस ही चूज करके नहीं रखा, इवनिंग कॉलेजेस सिलेक्ट करके नहीं रखे, सिर्फ और सिर्फ दो कोर्सेज चूज करके रखे। मैंने इसको बोला कि भाई आप ऐसा करो, अपने प्रेफरेंस शीट के अंदर एक तो ऑफ कैंपस भी डालो, इवनिंग भी डालो, साथ ही साथ BSc honours geology course भी डालो। जब मैंने इसकी प्रेफरेंस शीट में चेंजेस कराए तब जाके इसकी एक सही लेवल की प्रेफरेंस शीट बनी और तब जाके इसको सेकेंड राउंड में एक अपनी सीट अलॉट हो पाई। तब इतना ये खुश हुआ, like I got, thank you so much, love you, and बहुत कुछ मतलब इसको खुशी हुई ना। यही मैं आप सभी को भी बोलना चाहूंगा कि आपके जितने भी स्कोर आ रहे हो, चाहे लोएस्ट हो चाहे हाईएस्ट हो, आपको भी मैक्सिमम कोर्सेज भरने हैं, मैक्सिमम कॉलेजेस भरने हैं और प्रेफरेंसेस भी ज्यादा से ज्यादा भरनी है। नाउ यहां पे गाइस हम बात करते हैं अपने Minimum Score के बारे में। सबसे पहले बीए कोर्स की अगर मैं बात करूं तो यार ऑनर्स का नहीं है, ये प्रोग्राम कोर्स का Minimum Score है। अगर एक जनरल कैटेगरी स्टूडेंट के 600 प्लस नंबर आ रहे हैं और आपने maximum to maximum BA program के कोर्सेज डाले तो आप सभी को DU में एडमिशन मिलने के हाई चांसेस रहेंगे। इसी तरीके से अगर आपके पास रिजर्वेशन बेनिफिट है तो आप सभी के 500 से प्लस अगर स्कोर आ रहा है तो आपके कोई ना कोई बीए प्रोग्राम आपको इवनिंग या ऑफ कैंपस में मिलने के हाई चांसेस रहेंगे। इसी तरीके से अगर मैं बीकॉम कोर्स की बात करूं, देखो यार honestly BCom honours and BCom programme की Cut Off बहुत हाई रहती है। अगर आप ये दोनों कोर्सेज टारगेट करते हैं तो आप सभी का जनरल कैटेगरी में Minimum Score 640 प्लस रहना चाहिए। इतना अगर आपका स्कोर है तो आपको डिसेंट कॉलेज मिल जाएगा। 670 पे भी guys Shivaji college off campus में मिला है जनरल कैटेगरी के बच्चे को और अपग्रेड तक नहीं हुआ है। जो मैं Minimum Score बता रहा हूं that's a REALITY। इसी तरीके से अगर आपके पास रिजर्वेशन बेनिफिट है और अगर आपका स्कोर 500 प्लस आ रहा है तो आपको ऑफ या इवनिंग में कहीं ना कहीं बीकॉम प्रोग्राम का कोर्स मिल जाएगा। इसी तरीके से अगर मैं BSc की बात करूं और BSc में भी ऑनर्स के साथ साथ प्रोग्राम कोर्स भी अगर आप रखेंगे ना, खासकर जनरल कैटेगरी के बच्चे, तो आप सभी मान के चलिए कि अगर आपका स्कोर 340 प्लस आउट ऑफ 600 आ रहा है तो आपको जरूर DU में एडमिशन मिल जाएगा। इसी तरीके से अगर आपके पास रिजर्वेशन बेनिफिट है तो 200 प्लस अगर आपका स्कोर आ रहा है आउट ऑफ 600 तो आप सभी को जरूर DU में ऑफ या इवनिंग के अंदर एडमिशन मिल जाएगा। नाउ ये है गाइस आपका ओवरऑल Minimum Score का डेटा जो मैं आपको बता रहा हूं, this is a REALITY। Also guys मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा कि अगर आप सभी के पास स्पोर्ट्स या फिर ईसीए कोटा है तो जरूर इस कोटा को अप्लाई कीजिएगा। एक जूनियर था जो मुझसे इंटरेक्ट करने के लिए आए, जब उसने मुझे रिकॉग्नाइज किया, मैंने उससे पूछा भाई आपका क्या स्कोर है, तो उसने बताया भैया मेरा 720 स्कोर है, मैं अभी आपके कॉलेज के अंदर बीकॉम प्रोग्राम परस्यू कर रहा हूं। ना मैं मुझे थोड़ा सा शौक हुआ कि यार इतने कम स्कोर पे कैसे एडमिशन मिल गया। तो उसने बताया कि भैया मेरा स्कोर थोड़ा सा डाउन है, लेकिन मुझे स्पोर्ट्स कोटा में मैंने अप्लाई किया था तो मुझे इसलिए एडमिशन मिल गया। तो 720 में भी आप सभी टॉप नॉर्थ कैंपस कॉलेज में आ सकते हैं अगर आपके पास स्पोर्ट्स या फिर ईसीए कोटा हो। तो अगर आपके पास इन तरीके के कोटास हैं आप सभी जरूर अप्लाई कीजिएगा, आप सभी इस तरीके की अपॉर्चुनिटीज को मिस मत करिएगा। बाकी मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the very best and please इस तरीके की इंफॉर्मेटिव एंड ऑथेंटिक अपडेट्स पाने के लिए please don't forget to subscribe this channel.